दो तरह के mind होते हैं, monk mind और monkey mind. monkey mind चीजों को टालता है और overthink करता है. जबकि monk mind clarity से भर आ होता है और चीजों को टालने के भजाए अच्छे से analyze करता है. monkey mind छोटी-छोटी चीजों से distract हो जाता है. जबकि one mind disciplined होता है. monkey mind जो भी अच्छा लगे वो करता है. जबकि monk mind self-controlled होता है Think like a monk एक monk की तरह सोचो और अपने mind को peace और purpose के लिए train करो पर इसा क्या खास है monk thinking में? दुनिया का सबसे खुश इंसान Matthew Ricard एक monk है Scientific experiments में जिसके brain से attention, memory, learning और happiness से associated gamma waves का highest level मिला Monks pain और anxiety से deal करने में master होते हैं वो अपनी ego को एकदम शान्त कर लेते हैं अपनी सारी desires को control करते हैं purpose और meaning से भरी हुई life जीते हैं तो क्यों ना हम दुनिया के सबसे काम सबसे happiest और सबसे purposeful लोगों से कुछ सीख हैं? हो सकता है कि आप सोच रहे हो Monks के लिए तो काम रहना बहुत ही आसान होगा वो तो जंगलों में छिपे रहते हैं जहां उन्हें jobs, rush hours, traffic जैसे कोई problem नहीं होती शायद आपको लगे कैसे एक Monk की तरह सोचना इस modern world में मेरे लिए helpful होगा तो एक Monk, Monk पैदा नहीं होता Matthew Ricards एक biologist था ऐसे बहुत से Monks हुए हैं जो finance और bank से चुड़े हो वो भी हमारी तरह cities या towns में ही बड़े होते हैं और इन जगों की distractions manage करने के लिए जो कुछ भी Monks सीखते हैं वो हम भी अपनी जिंदगी में apply करके tremendously evolve हो सकते हैं So welcome to evolve friends और आज की वीडियो में हम जानेंगे जिंदगी को purpose और meaning से भरना mind को काम करना अपनी true identity को पहचानना अपना passion और interest का पता करना negativity से deal करना 3 basic और सबसे powerful meditation उस इंसान की बुक से जिसने खुद अपनी जिंदगी के 3 साल as a monk बिताए और आज एक international life coach और best selling author है Jay Shetty की बुक Think like a monk से Jay ये promise करते हैं कि अगर आप इस बुक के material को daily practice करते हो तो आप अपनी जिंदगी का मकसद, passion और जिंदगी की real meaning को जान पाओगे और हम यहाँ evolve पर हर हफते आपकी लिए दुनिया की best books की best learnings लेकर आते हैं वीडियो कभी कभी थोड़ी लंबी हो सकती हैं पर सालों की मेहनत के बाद लिखी गई एक बुक और उसकी best learning इतना time to deserve करती है little learning is a dangerous thing तो इस extremely valuable information को आधा धुरा मत छोड़ियेगा वीडियो को end तक जरूर देखियेगा या आप इसे as a audio book भी सुन सकते हैं और आपकी presence ही हमें motivate करती है तो वीडियो को like करके, comment करके हमें ये जरूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो पसंद है तो शुरू करते हैं हमारी आज की बुक Think like a monk अपनी 3 साल की monk life को जे अगर 4 शब्दों में कहें तो वो है the school of life वो school जहां उन्होंने जिन्दगी के बारे में सीखा हमारा mind या तो हमें elevate कर सकता है या बहुत नीचे खीट सकता है और यही कारण है कि हमें monk की दरह सोचना चाहिए क्योंकि दो दरह के mind होते हैं monk mind और monkey mind monkey mind चीजों को टालता है और overthink करता है जबकि monk mind clarity से भरा होता है और चीजों को टालने के बज़ाए अच्छे से analyze करता है monkey mind चोटी-चोटी चीजों से distract हो जाता है जबकि monk mind disciplined होता है monkey mind जो भी अच्छा लगे वो करता है जबकि monk mind self-controlled होता है monkey mind जरा सी परेशानी होने पर अपना मकसद बदल देता है जबकि monk mind इरादे पर अडिग रहता है monkey mind demanding और काम का credit लेने वाला होता है जबकि monk mind determined और patient होता है monkey mind सिर्फ pleasure ढूटता है जबकि monk mind meaning ढूटता है monkey mind डर और negativity को amplify करता है और उसी के बारे में सोच सोच कर उसे बढ़ाते रहता है जबकि monk mind negativity और डर को breakdown करता है monkey mind multitasker होता है और monk mind एक time पे एक ही काम करता है monkey mind aimlessly एक thought से दूसरे thought पर एक challenge से दूसरे challenge पर बिना कुछ solve किये jump करते रहता है जबकि monk mind challenge की गहराई तक जाकर problem का root solution निकालता है monkey mind complain, compare, criticize करता है और monk mind humble, caring और collaborative होता है इन comparison से आपको शायद clear हो गया होगा कि हमें monks की तरह क्यों सोचना चाहिए monk रह चुके J.Shetti एक traditional Indian family में पैदा हुए थे और college time तक J.K. कोई life goal नहीं था कोई purpose नहीं था maximum लोगों की तरह वो भी बस एक अच्छी job, अच्छा partner और एक खुद के घर के बारे में सोचते जब तक वो एक इनसान से नहीं मिले थे गोरंगादास, J.Shetti के guru जिन्हें वो पहली बार अपने college में मिले जो की वहाँ selfless service पे speech देने आये थे उनके words J के heart को touch कर गए जिनमें सबसे खास उन्हें ये statement लगा हमें वो पेल लगाने चाहिए जिनकी छाओ में बैठने का या जिनके फल खाने का हमारा कोई इरादा ना हो फिर J ने monk life को explore करना शुरू किया college से graduate होने के तुरंट बाद J ने मुंबै में एक आश्रम जोइन कर लिया इस book में J ने बार-बार भगवत गीता का यूज किया है जिसका मतलब है Song of God जिससे सभी लोग इंडिया का world को सबसे important gift मानते हैं J ने जब आश्रम में रहना शुरू किया तो पहले दिन उन्होंने देखा कि एक 10 साल का बच्चा अपने से छोटे 5 साल के बच्चों को कुछ पढ़ा रहा था J उसके पास गए और पूछा कि तुम क्या कर रहे हो तो बच्चे ने जवाब दिया आज इनकी पहली क्लास है जिसका मैं टीचर हूँ तुमने अपनी पहली क्लास में क्या सीखा था J ने सोचकर बताया अलफाबेट्स और नमबर्स तो बच्चा कहता है यहां हम पहली क्लास में सिखाते हैं सांस लेना हमारी ब्रेथ एक ऐसी चीज है जो लाइफ की वेरी बिगनिंग से और लाइफ के एंड तक हमारे साथ रहती है हम कहीं भी जाएं किसी भी सिचुएशन में हो ब्रेथ हमारे साथ है जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो ब्रीथिंग चेंज होती है हम गुस्से में होते हैं तो ब्रीथिंग चेंज होती है जो हम आगे जानेंगे पार्ट वन लेट गो इस दिस डस और इस इट मी ये मैं हूँ या ये धूल है मंक्स के साथ जे एक स्टोर रूम में है आश्रम जो की हमेशा साफ रहता है ये जगा उससे बिलकुल अलग है धूल से भरी हुई है सीनियर मंक जे को एक मिरर के पास लेके जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि क्या दिख रहा है मिरर पे धूल की मोटी परत होने की वज़े से जे को अपना रिफलेक्शन बिलकुल भी नहीं दिख रहा तब सीनियर मंक एक कपड़े से धूल को हटाते हैं और इस धूल का बादल जे के चहरे पर आता है आखों में और गले में बहुत चुपता है तब सीनियर मंग कहते हैं तुम्हारी आइडेंटिटी एक मिरर है जो की धूल से ढखी हुई है पहले पहले जब तुम मिरर में देखते हो तुम क्या हो? तुम्हारी वैल्यूज क्या है? ये सत छुपा हुआ होता है मिरर को साफ करना भले ही अनप्लीजेंट हो पर सिर्फ तब ही जब डस्ट हट चुकी हो तुम अपना ट्रू रिफ्लेक्शन देख सकते हो हमारी आइडेंटिटी होती है दो लेयर्स की आउटर और इनर एक तो धूल की जो की आउटर लेयर है और दूसरी मिरर की अपनी रिफ्लेक्टिंग लेयर जब हम खुद को जानना शुरू करते हैं मेडिटेट करना शुरू करते हैं माइड को स्टेवल बनाना शुरू करते हैं तो एकदम से बहुत सारे disturbance माइंड में आते हैं, जो की हमारी outer layer है, outer world की आवाजें हैं, जो brain में sense organs से enter हुई, ठीक वैसे ही जैसे धूल outer layer है, जिसे साफ करने में बड़ी irritation होती है, पर सिर्फ इसे साफ करके ही हम अपनी असलियत को जान पाएंगे, सफाई से values दिखेंगी और values ही life को चलाती है, the media mind game, जिने हम देखते हैं, उससे हमारी values influence होती है, जो news feed में है, वो mind को feed कर रहा है, जो movies हम देखते हैं, जिन लोगों की साथ हम रहते हैं, जो songs हम सुनते हैं, जो memes हम पढ़ते हैं, जो कुछ भी हम दिन भर देखते, सुनते, बोलते हैं, वो सारी हमारी values को हमारी जिन्दगी के माइनों को इंफ्लूएंस करता है हम जितना ज्यादा सेलिब्रिटीज की बातें वॉयलेंट वीडियो गेम्स सक्सेस इमेजिस और डिस्टर्बिंग न्यूज को सुनते हैं उतनी ही ज्यादा हमारी वैल्यूस जज्जमेंट और कॉंपटीशन से भरती है असल में हमारी आइडेंटिटी इसमें छुपी होती है कि दूसरे लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे वो एक स्टेट्मेंट है ना मतलब कि आप वो नहीं हो जो आप खुद को सोचते हो आप वो भी नहीं हो जो दूसरे आपको सोचते हैं आप वो हो जो आप सोचते हो कि दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं हम अपनी life को improve करने के लिए जो efforts लगाते हैं वो ज्यादातर किसी और की नजर में अच्छा बैठने के लिए होते हैं जैसे हम किसी आदमी को admire करते हैं जिसके लिए money ही सब कुछ है वो ज्यादा पैसों को ही success मानता है तो हम उस आदमी को impress करने के लिए money को chase करने लगते हैं हम वो करने लगते हैं जो दूसरे लोग हमारे बारे में सोचते हैं तो meaningful life बनाने का सिर्फ एक ही रास्ता है अपनी life में खुद के लिए space built करना बाहर की noise को filter करना और अपने अंदर की आवाज को सुनना social media, school, tv, friends, family ये सारी बाहर की noise हैं जो हमें बार बार ये बताती हैं कि हमें जिन्दगी कैसे जीनी चाहिए हमें क्या करना चाहिए और हमें life में कैसा होना चाहिए जब हम अपनी life में खुद के लिए space built नहीं करते हैं अपने thoughts की गहराई में जाकर खुद को नहीं समझते हैं तो outer world के distractions ही हमारी values बन जाते हैं अभी हमें खुद को इन सब चीजों से तूर नहीं कर देना बलकि modern world में actively space को built करने के 3 steps हैं नमबर वन, on a daily basis हमें कुछ तेर बैटकर अपने mind में अपना दिन reflect करना है कि आज का दिन कैसा रहा, कैसे emotions मुझ में थे नमबर टू, ऐसा करने से हमें जो change आएगा हम उसे feel कर सकते हैं महीने में एक बार किसी ऐसी जगह जाकर जहां हम आज तक ना गए हो, वो कुछ भी हो सकता है जैसे कोई पार्क, कोई vacation या library जहां हम पहले कभी ना गए हो, ताकि हम खुद को एक different environment में explore कर सकें किसी ऐसे काम में involve होना जो हमारे लिए meaningful हो, जैसे कोई अच्छी hobby या कुछ भी जिससे आप world को कुछ दे सको या space को build करने का अगला तरीका है ये देखना कि हम अभी हमारे पास जो time है, हम उसे कैसे use कर रहे हैं और क्या हमारी daily choices हमारी true values को reflect कर रही हैं, हमारी values कहां से आती हैं, दुनिया हमें बताती हैं कि हम कौन हैं, हमें कैसे रहना चाहिए, क्या करना चाहिए, जो कि सारी outer values हैं हमें अपनी वो सारी values observe करनी हैं, जिनके basis पे हम decisions लेते हैं, और हर value के साथ इनका origin कि ये मुझे कहां से मिली, किस से सीखा मैंने ये, और फिर उन value को follow करना हैं जिनने हम truly सही मानते हैं, और अपने behavior से उन्हें share करते हैं example, अगर value है हमारा dressing style, एक specific type की appearance, तो इसका origin क्या है, मेरे दोस्त, मेरी इंस्टा following, Bollywood या Hollywood stars, क्या ऐसा दिखना मैंने खुद decide किया, क्या मुझे ऐसा दिखना पसंद है, जो कुछ भी आपका answer हो, लेकिन no matter, हम कुछ भी अपनी values मानें, किसी भी चीज को अपनी जिन्दग ये दिखाता है, कि हम किस चीज को ज्यादा value देते हैं, अगर आप अपना free time parents के साथ बिताने की सोचते हो, लेकिन उस time को आप video games खेलने में बिताते हो, तो actions values से match रही हो रहे हैं, हमें self examination की जरुरत है, इसके लिए शुरुवाद हमें time से करनी पड़ेगी, कैसे हम उस time को बिताते हैं, जब ना ही हम सो रहे हो और ना ही कुछ कर रहे हो, researchers से पता चला है, कि हमारी life के end तक हम 33 years अपने bed में गुजार देंगे, जिनमें से 7 साल सिर्फ सोने की कोशिश करने में बीतेंगे, 11 साल हमारी जिन्दगी के बीच जाएंगे TV और social media में, 1 साल और 4 महीने exercise करन में और 3 से ज्यादा साल vacations में, और अगर आप एक female हो, तो आप 136 days सिर्फ ready होने में ही बिता दोगी, और अगर male हो, तो 46 days, ये वैसे तो estimates ही हैं, पर हमारी daily choices इनमें ही add होती हैं, try this, एक हफते के लिए अपने time को track करो, कि इनमें से किन चीजों में मैंने अपना time कितना बि जिन areas में आपने maximum time spend किया है, वो आपकी value से match होनी चाहिए, जैसे time की value जानी, वैसे ही हम money की भी जान सकते हैं, अपने expenditure को देखके, कहीं हम उन चीजों पे खर्चना कर रहे हों, जो हमारे लिए बिलकुल भी valuable नहीं है, या जो बस temporary happiness हमें देते हैं, और money को spend करना, हमने already rich dad poor dad से सीखा हुआ है, rich हमेशा assets पे spend करते हैं, जबकि poor और middle class liability पे spend करते हैं, जिन्हें वो सोचते हैं कि ये एक asset है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं, तो हमने उसकी भी chapter wise summary upload की हुई है, money के सही use के लिए आप उन्हें देख सकते हैं, जहां हम अपना time और money spend कर र रहे हैं या अपनी inner self के, 15 minutes के लिए social media scroll करने के लिए हमारे पास काफी time होता है, पर 15 minutes के लिए meditation उसके लिए हमारे पास time ही नहीं होता, अपनी past values को जानने के लिए हमें ये करना है, कौन से ऐसे तीन काम या choices थी, जो आपके जिन्दगी में सबसे बूरी थी, और कौन से ऐ इन्हें choose किया, इनसे क्या सीखा, इसे अच्छे तरीके से कैसे किया जा सकता था, इन answers को जानने के बाद, अपने answers को जरा ध्यान से देखो, इन ही में आपकी values छुपी हुई हैं, और ऐसे ही future के लिए भी, अपने सबसे पड़े goal को देखो, आप अपनी जिन्दगी को आग ना free time spent करने का decision लो, तो उससे पहले pause करो और सोचो, इस choice के पीछे कौन सी value है, इसमें कुछ second ही लगने हैं, और इस pause से आप conscious हो जाते हो, सही और गलत के लिए, जिस किसी के साथ भी आप time spent करो, उसके बाद ये question करो, जैसा मैं बनना चाहता हूँ, क्या इसके साथ रहने से मैं उसके करीब जा रहा हूँ, या उससे दूर, answer clear होगा, और उसी पे act करना, अपने आप से पूछना, जो मैं इन लोगों से सीख रहा हूँ, जो values ये मुझे दे रहे हैं, जिनसे ultimately मेरी life बनने वाली है, ये मैं हूँ, या ये धूल है, is this dust, और is it me, chapter 2, negativity, इसमें हम जाने खुद से unwanted attitude और emotions को filter करना, जे जब आश्रम में थे, तो उनके गुरु गोरंगा दास ने सभी monks को ये task दिया था, जिस किसी से भी वो मिलें, या अपने साथी monks, जिसके साथ भी वो maximum time बिताते हैं, उनकी 10 positive और बाकी negative points को note करें, काफी time तक ये करने के बाद, जे को realize हुआ, हर इंसान में जितनी कमिया थी, जितने negative points थे, उनसे कही ज्यादा उनमें positive points थे, और जब उन्होंने ये खुद में भी करके देखा, तो पता चला कि वो बुरे से ज्यादा अच्छे हैं, उनमें भी negativity कम और positivity ज्यादा हैं, हमें negativity आती हैं तीन कामों से, complaining, comparing और criticizing, वैसे तो क कोई भी इंसान ये सोचकर अपना दिन शुरू नहीं करता, आज मैं और छोटा कैसे बन सकता हूँ, या आज मैं किस-किस की चुगलिया कर सकता हूँ, या औरों को बुरा महसूस कराके मैं खुद-खुश कैसे रहूंगी, पर फिर भी negativity हमारे अंदर से आती है, हम में तीन core और emotional needs है, peace, love और understanding, जब कभी इन emotions पे कोई खत्रा महसूस हो, तब हम negative feel करने लगते हैं, या negative act करने लगते हैं, ये डर कि पूरी चीज़े होने वाली है, loss of peace है, ये डर कि कोई मुझे importance नहीं देता, loss of love है, और disrespected होने का डर, loss of understanding है, और फिर ये negative feelings, complain, comparisons, ये criticism के फॉर्म मे हमसे बाहर निकलती है, negativity फैलती है, हम social creatures हैं, और हमें हमारी बड़ी requirements, peace, love और understanding मिलती है, अपने आसपास के लोगों से, unconsciously हम औरों को खुश रखने की कोशिश करते हैं, researchers ने confirm किया है, कि हमारी values हमारे group से पूरी तरह influence होती है, और जिन लोगों के साथ हम हैं, उनसे align करने क के लिए हम उन्हें follow भी करने लगते हैं, भले ही हमारे आसपास के लोग पूरी तरह से गलत ही क्यों ना हो, college students के साथ एक बार एक experiment किया गया, जिसमें instructors ने students से कहा, वो एक vision टेस्ट कर रहे हैं, इस experiment में सिर्फ एक student के अलावा, हर student एक actor था, जिन्हें पहले से ही बताया ग अगल में तीन और लाइन दिखाई, और उनसे पूछा कौन सी लाइन की लेंथ, टार्गेट लाइन की लेंथ से मैच होती है, एक्टर इस्टुडेंट्स ने जान बुच कर गलत जवाब दिया, उन्हें देखकर जो अकेला student बचा था, ये जानने के बावजूद कि उनका अंसर गलत है, वो उन्हें का जवाब रिपीट कर रहा था, इस फिनोमिनन को ग्रूप थिंक बायस कहते हैं, और ऐसा शायद आपके साथ भी स्कूल में बहुत बार हुआ हो, सही जवाब हम जानते हैं, पर सब कुछ और कहते हैं, तो हम अपना सही अंसर अपने अंदर ही द ज़्यादा नेगेटिव हम भी हैं, टाइपस ओफ नेगेटिव पीपल, जो कि हमारे आसपास के लोगों के नेगेटिव होने से हम भी नेगेटिव हो जाते हैं, तो ये जानना ज़रूरी है कि नेगेटिव लोग कैसे होते हैं, जैसे जैसे हम नेगेटिव लोगों के करते रहते हैं ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ यह ऐसा क्यूं है लाइफ में हाँ प्रॉब्लम्स होती हैं पर ऐसी भी नहीं कि उनका सॉलुशन ही ना हो और complainers endlessly अपनी problems की ही शिकायत करते रहते हैं बजाए solution ढूटने के negative people की second category में आते हैं canceller जो compliment accept तो करते हैं पर उसे spin कर देते हैं अगर इनसे कहा जाए कि आज तुम बहुत अच्छे लग रहे हो तो वो कहेंगे मतलब की मैं कल बुरा दिख रहा था negative people की third category में आते हैं casualties जो सोचते हैं कि दुनिया उनके साथ नहीं है और हमेशा अपनी problems के लिए दूसरों को ही दोशी ठहराते हैं negative people की fourth category में आते हैं critics जो औरों को judge करते हैं उनके different opinion पे या उनके पास कोई opinion ना होने पे negative people की fifth category में आते हैं commanders जो खुद की limits को अपनी जिन्दगी की आखरी हकीकत मान लेते हैं पर औरों पे pressure डालते हैं successful होने के लिए negative people की sixth category में आते हैं competitors जो खुद को औरों से compare करते हैं फिर खुद को और अपनी choices को control करते हैं औरों के सामने अच्छा लगने के लिए ये इतने दर्द में रहते हैं कि औरों को नीचे लाना चाहते हैं खुद की नजर में खुद को ही छोटा देखते हैं और खुद को एक भी चीज़ के लिए appreciate नहीं कर पाते हैं negative people की 7th category में आते हैं controllers जो सब कुछ monitor करने की कोशिश करते हैं अपने friends से लेकर अपने partner तक ये हर किसी को अपने हिसाब से time spent करवाने में लगे रहते हैं अब आप इस list के साथ खेल सकते हो और notice कर सकते हो उन सारे negative लोगों को जो भी आपकी life में हैं या हो सकता है कि हम ही इन में से एक हो इसका solution जे बताते हैं जब वो पहली बार आश्रम गए थे तब उनके teacher गोरंगा दास ने कहा अपने इस नए घर को घर की तरह नहीं बलकि एक hospital की तरह देखो यहां हर किसी की अपनी कोई न कोई disease है इवन डॉक्टर भी बिमार पड़ता है यहां कोई perfect नहीं है बस सबको खुद पर अपनी अपनी disease के हिसाब से काम करना है औरों को उनकी disease पे judge नहीं करना है किसी को भी perfect expect नहीं करना है ना ही खुद को perfect सोचना है तो बजाए इसके कि हम negatives को judge करें हमें charge को neutralize करना है positivity को बढ़ा के या even negativity को reverse करके external negativity को reverse करना जो negative behaviors अभी हमने जाने हमें उनके basis पे external negativity को identify करके reverse करना है और इसके लिए हमें सबसे पहले एक observer बनना है किसी negative situation या conflict में एक कदम पीछे लेकर खुद को उस moment की emotional charge से अलग करना है physically नहीं emotionally negativity किसी की पहचान नहीं ये बस एक गुण है जिसे हम बदल सकते हैं कोई हमें hurt करता है तो इसका मतलब है वो खुद भी hurt है हमें उस situation में respond नहीं करना बस समझना है उसका दुख overflow हो रहा है उ से help की जरूरत है दलाई लामा नहीं कहा है अगर तुम किसी की मदद कर सकते हो तो करो पर अगर नहीं तो at least उन्हें और दुखी मत करो किसी की help तभी करनी चाहिए जब हम उस काम में खुद professional हो हम किसी ढूपते हुए को तभी बचा सकते हैं जब हम खुद एक professional swimmer हो अगर ह हमें खुद normally swim करना आता है और हम गहरे पानी में डूब रहे किसी को बचाने जाएं तो वो हमें भी अपने साथ ले डूबेगा किसी की help करने की desire eager driven है अपने इस emotion को खुद को control करने की ताकत मत दो मदद तब ही करो जब आपके पास वो necessary skills और time हो वरना तब बहुत frustration आती है जब लोग तुम्हारी brilliant advice को सुनकर उस पे act नहीं करते तो हमें ऐसे लोगों को जाने देना है जैसे हमने पहले chapter में जाना था let go पर जब हमारे दोस्त या family member involved हो जाएं तो उन्हें कैसे जाने दे तब हमें हमारी दूसरी strategy का use करना है The 25-75 principle मतलब अपनी life के हर negative person के लिए खुद को तीन positive लोगों से surround करना या अगर हम negative को छोल नहीं सकते तो उसे reduce करने के लिए दिन का maximum 75% time positive लोगों के साथ बिताना है उनके साथ grow करना है ज़रूरी नहीं कि हमारे real environment में ही virtual environment में भी हम 75% time positive लोगों के साथ grow करने के लिए दे सकते हैं जैसे books पढ़ना या उन लोगों से सीखना जो आज life experiences share करते हैं और उनकी सीख को अपनी जिन्दगी में उतारते जाना ये करना है 75% time और बागी 25% time negative हो भी तो dominant positive ही है reverse internal negativity आश्रम में जब author रहते थे तब वहां सिर्फ एक competition allowed था वो था किसी दूसरे के लिए love और respect का competition आउटर negativity को पहचान के हमें खुद पे काम करना है जो system हमें बच्पन से मिलते हैं जैसे education system उसका बहुत बड़ा drawback रह जाता है किसी दूसरे से जलन competition खुद आगे रहने के लिए औरों को पीछे करना ऐसे में हम अपनी success पे बहुत खुश होते हैं पर साथ ही साथ ये नहीं देख पाते हमारी success से कोई और fail भी हुआ है success से जो भी freedom आती है हमें लगता है उससे हम जो मर्जी चाहें वो कर सकते हैं पर real freedom का मतलब है freedom from unwanted अंचाही चीज़ों पे control यान हम खत्म नहीं कर सकते ये हमेशा ही रहेगी और बड़े से बड़े इंसान में रहती है पर difference जो आता है वो है choice का कि हम अपनी जलन डर ego के thoughts पे कैसे respond करते हैं spot stop swap the grass is greener where you arouse it घास वहाँ ज्यादा हरी होती है जहां हम ज्यादा ध्यान देते हैं negativity से deal करने का final step है अपने पहले इसे spot करना और फिर stop emotionally रुख जाना है खुद को सोचने का space देना है और सोचकर सही decision लेकर swap अगर अपने अंदर negative emotion है तो कुछ अच्छा सोचकर उसे swap कर दो अगर environment में है तो उससे दूर होकर किसी अच्छे के साथ जाकर उसे swap कर दो जब हम औरों के miss fortune के बारे में जा excited नहीं होते हैं बजाए इसके उनकी success पे हमें खुशी होती है तब हम heal करना शुरू करते हैं chapter 3 fear डर डर हमसे एक पल के लिए हमारे सारे achievements छीन लेता है आश्रम में एक दिन गोरंगा दांस ने अपने सारे students से कहा अपनी आखें बंद करो और अपना बुरे से बुरा डर या यही थी दिमाग में तभी जे को अपना exam का डर याद आया बड़ी छोटी चीज लगती है लेकिन बच्पन में शायद हम इससे एक ना एक बार बहुत डरे हैं इस situation में जे ने खुद से पूछा मैं किस चीज से डर रहा हूं माहौल एकदम शान था जे का mind भी शान था सिर् मेरे parents, मेरे दोस्त, मेरे scores को देखके मेरे बारे में क्या सूचेंगे, मेरे रिष्टेदार क्या कहेंगे, मुझे मेरे cousin से compare किया जाएगा वो इस सब को बस याद नहीं कर रहे थे बल्कि ये डर अभी भी उन्हें महसूस हो रहा था जैसे वो बिल्कुल उसी situation में हो जे situation मे थोड़ा और डीब गए फिर से पूछा मैं वाकई में किस चीज से डर रहा हूं फिर उन्हें अपने डर की जड़का पता चला वो इस बात से डरते थे कि मैं अपने पैरंस को खुश नहीं कर पाऊंगा इसी से आदे घंटे पहले जे को लगा वो किसी चीज से नहीं डरते प पता चला कि उनका बचपन का डर अब भी उनके साथ था फिर उन्होंने सीखा अपने डर को सही तरीके से यूज करना इमेजन करो कि आप एक घर में आराम से सो रहे हो और वहां अचानक से आग लग जाए स्मोक डिटेक्टर बीप कर रहा है इमीडियेटली आप बहुत डर गए हो क्योंकि सिगनल ने अपना काम किया जो आपका अटेंशन लेने के लिए था आपको स्मोक की स्मेल आ रही है तो अब आप अपनी फैमिली को लेकर घर से बाहार निकलोगे राइट ये है फियर का प बैटरी निकाल दी और आराम से सो गए ऐसा करने पर आप इमेजन कर सकते हो कि इससे प्रॉब्लम सिर्फ बढ़ेगी ही पर फिर भी यही काम हम अपने डर के साथ करते हैं सही रिस्पॉंस देने के बजाए हम सिचुएशन को टाल देते हैं या उसे दफनाने की कोशिश करत हैं तो हम स्ट्रॉंगर ही बनते हैं as a monk जे ने एक सिंपल ब्रीधिंग एक्सिसाइज सीखी अपने डर को मैनेज करने की जैसे stage पर अगर कभी perform करना हो उससे पहले डर की वज़े से बढ़ती heartbeat एक बड़े group को address करने से पहले का डर किसी बड़े room में बहुत से लोगों के सा हमने अकेले बोलना job interview का डर जब भी हम डर में होते हैं तो सबसे पहले heartbeat और breathing बढ़ती है इसे overcome करने के लिए हमें four की counting तक slowly inhale करना है अपनी breathe को फिर अगले four की counting के लिए hold करना है फिर धीर इसे सांस भार छोड़नी है four या उससे ज्यादा की counting तक यह बहुत powerful technique है scientifically deep breathing हमारे nervous system के एक पार्ट को activate करती है जिसे vagus nerve कहते हैं इसका activation पूरी body में relaxation response stimulate करता है controlled breathing का simple act एक switch को flip करने जैसा है जो हमारे nervous system को rest और digest की statement डाल देता है जिससे mind और body काम होते हैं chapter 4 intention जब दिल और दिमाग एक harmony में होते हैं तब कुछ भी impossible नहीं होता हमारे दिमाग में हमारी ideal life की relationships की हम अपना time कैसे spend करते हैं क्या achieve करना चाते हैं इस सब की एक image होती है और हमें लगता है कि यह सारी चीजें हमें खुश करेंगी पर अब हम जानेंगे क्या है जो in ambitions को drive क करता है और क्या happiness right target है जे जिस आश्रम में थे वहां दो locations थी एक दिन senior monk जे के साथ कुछ और monks को दूसरी जगर ले गए और वहां चलते चलते वो उन्हें कुछ great monks से मिला रहे थे और उनके achievements बता रहे थे एक monk लगातार 8 घंटों तक meditate कर सकता था एक साथ दिन तक लगातार बिना कुछ खाए पिये रह सकता था एक सारे scriptures के सभी श्लोक recite कर सकता था ये देखकर जे बोले फाव I wish मैं भी ये कर पाता senior monk ने उनकी ओर देखा और पूछा क्या तुम सोचते हो कि तुम ये कर पाते या इसे करना सीख पाते इसके पीछे तुम्हारा motivation क्या है क्या तुम सारे scriptures को memorize करना चाहते हो क्योंकि ये एक impressive achievement लगता है या तुम उन्हें पढ़कर कुछ सीखना चाहते हो जे को realize हुआ कि उनकी life की सबसे बड़ी learnings किसी classroom में नहीं बलकि ऐसे ही किनी moments में उन्हें मिली थी first case जहां वो scripture याद करने की सोचते हैं वहां सिर्फ outcome की ही चाहत है पर second में curiosity है processes सीखने की senior monk Jay को ये question करने को कह रहे थे वो क्यूं उस काम को करना चाहते हैं जो outcome तक पहुँचने के लिए जरूरी है the four motivations no matter हम कितनी भी बिखरी हुई जिंदगी जी रहे हो हम सभी के कुछ न कुछ सपने होते हैं कि हमारी जिंदगी में क्या होना चाहिए हिंदू philosopher भक्ति विनोर ठाकुर सारे कामों के पीछे के चार motivations describe करते हैं number one fear, number two desire, number three duty और number four love ये चार motivation हमारे सारे बड़े actions के लिए responsible होते हैं आईए इन्हें जरा detail में समझते हैं fear जब fear हमें motivate करता है हम वो करना शुरू करते हैं जो हम achieve करना चाहते हैं जैसे यार exam नजदीक आ रहे हैं और कुछ भी नहीं पड़ा तो इस डर से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पर fear के साल problem ये है कि ये sustainable नहीं है इससे हम काम लंबे time तक नहीं कर सकते और नहीं इससे long term तक act करने पे हमारी best performance आती है क्योंकि हम पूरे result से बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं इससे हम तब act करते हैं जब हम personal gratification की ओर भागते हैं Adventure, pleasure और comforts के हमारे रास्ते material goals से भर जाते हैं हमें लगता है success, happiness के बराबर है पर ये idea सिर्फ एक illusion है Jim Carrey कहती है मुझे लगता है सभी को एक बार अमीर हो जाना चाहिए वो सब करने के काबिल हो जाना चाहिए जिसके ख्वाइश वो हमेशा करते हैं ताकि उन्हें पता चले ये answer नहीं है Success के illusion को हम सिर्फ income या material चीजों से नहीं बात देते बलकि इसे achievement से भी बात देते हैं जैसे doctor बनना, IS बनना या scripture सियात करना जो Jay ने सोचा था As a monk एक बार Jay South India में एक temple में गए वहाँ उन्होंने देखा एक painter मंदीर की दिवारों में gold powder लगा रहा था ताकि दिवार और सुन्दर दिखे Jay ने ऐसा कुछ अपनी life में कभी नहीं देखा था तो वो ज़रा नस्दीक जाकर इस काम को देखने लगे तब अचानक ही उनकी आँख में gold powder चले गया वो तुरंत पानी से आँख साफ करने गए और वापस लोट कर इस बार ज़रा दूरी बना के painter को देखने लगे ये episode scripture से मिले एक बड़े life lesson सा लगा gold dust वैसे तो बहुत खुबसुरत होता है पर अगर इसके ज़्यादा नजदिक चले जाओ तो ये हमें कुछ तेर के लिए अंधा भी कर सकता है ये एक illusion है ऐसे ही money, fame ये सब fee की चीज़े हैं material gratification external है और happiness internal monks जब happiness के बारे में बताते हैं तो वो musk deer की story बताते हैं जो की great Indian poet कबीर ने लिखी और शायद आपने सुनी भी हो पर इस कहानी का real essence हम अब जानेंगे musk deer jungle में एक बड़ी अच्छी smell को ढूडने के लिए भागता रहता है वो अपनी पूरी जिंदगी ऐसे ही भटकते हुए गुजार देता है और कभी ये realize नहीं कर पाता कि वो smell उसी से आती है इसी तरह हम भी खुशियों को दुनिया की और चीज़ों में ढूडते हैं लोगों में ढूडते हैं बिना ये realize किये कि वो हमारे अंदर ही है happiness और fulfillment सिर्फ mind को master करके और उसे soul से connect करने के बाद मिलते हैं किसी object या relationship से नहीं वो एक कहावत है ना success happiness की guarantee नहीं देती और happiness के लिए success की जरूरत नहीं होती अगली motivation है duty और love monks को अपने काम पर विश्वास होता है कि इससे हम दुनिया में एक positive impact डाल रहे हैं जो हम कर रहे हैं वो matter करता है तो हम भी matter करते हैं तो जो value हम अपने काम में देखते हैं वही हमें meaning दे सकती है हम काम को बहुत ज़्यादा कर सकते हैं जब हम उसे किसी के love की वज़े से करें जब हम intentionally जीते हैं एक clear vision के साथ कि जो काम हम कर रहे हैं वो क्यों matter करता है तब life में meaning होती है और life fulfillment देती है Meditation, breathe Breath work distraction को हमारे दिमाग से हटाने में सबसे powerful meditation है Breath work काफी कामिंग होता है पर easy नहीं लेकिन जो challenges शुरुआत में आते हैं वो process का ही एक part है बहुत से लोग meditation से दूर भागते हैं क्योंकि ये बहुत ही unpleasant और difficult लगता है इसलिए बुद्धा कहते हैं जैसे एक मचली को पानी से निकालने के बाद वो तडपने लगती है वैसे ही mind को meditation के लिए train करने में mind भी शुरुआत में तडपता है और सिर्फ practice से ही ये काम होता है Try this ये वो breathwork meditation है जो जेशेटी हर दिन यूज करते हैं जिसे हम focus increase करने के लिए यूज कर सकते हैं इसका पहला step है एक comfortable position find करना जैसे chair में बैठना या backbone को एक तक्ये की help से सीधा रखके बैठना Next, close your eyes Then, आखों को तीला छोड़ दो force नहीं देना है खुद को उस position में comfortable बनाओ और अब calm, balance और peace की ओर awareness लाओ gently mind को peace की ओर लाओ और अब अपने natural breathing pattern के लिए aware होना शुरू करो breathe पर नहीं जोर देना है और नहीं pressure बस जो natural breathing pattern है उसके लिए aware होना है इस दोरान mind इधर उधर जरूर भटकेगा तो जब भी ऐसा होता है हमें फिर से अपनी awareness को peace की ओर ले जाना है और यही challenge है इसे daily एक बार या दो बार minimum 5-10 minute के लिए करना है और maximum जितनी देर आप करना चाहो और यह करने के बाद 4 की counting तग अपने nose से सास अंदर लेनी है फिर ugly 4 counting के लिए breathe को hold करना है और ugly 4 counting में mouth से exhale करना है जिसे total 10 breathe के लिए करना है और कपाल भाती प्रनायम के बारे में अगर आप जानते हैं तो यह करने के बाद हमें वही करना है और अगर आप नहीं जानते तो पहली 4 counting तग nose से सास अंदर लेनी है और फिर 1 second से भी कम time में powerfully अपने nose से सास बाहर छोड़नी है इसे भी total 10 breathe के लिए करना है 4 seconds तग inhale करना है और फिर 4 seconds से ज्यादा time के लिए exhale करना है जिसे आप कर सकते हैं जब आप सोने की कोशिश कर रहे हैं और इसकी help से नीद बहुत जल्दी आती है इस चैप्टर में कुछ depth की बाते हैं तो जरा ध्यान से सुनियेगा अपनी strength और weakness को आश्रम के पूरे अलग universe में explore करने से जे और उनके साथ ही अपने धर्म तक पहुच सके ये कोई religious धर्म की बात नहीं हो रही है ये एक Sanskrit word है जिसे किसी और language के एक single word से explain नहीं किया जा सकता इसे हम अपनी calling कह सकते हैं धर्म word और सेवा का combination है word को हम passion या skill कह सकते हैं और सेवा का मतलब है दुनिया की जरूरतों को समझना और selflessly दूसरों के अच्छे के लिए काम करना जब हमारे natural talents और passion याने की वर्ण universe की जरूरतों से match होते हैं और हमारा purpose बन जाते हैं तब हम हमारे धर्म में जी रहे होते हैं और अपने धर्म में जीना ही fulfillment का इकलोता रास्ता है discovering धर्मा जे लिखते हैं एक दिन मैं बरतंद हो रहा था अग तब ही एक senior mank मेरे पास आये और बोले हम चाहते हैं कि इस हपते तुम एक class लो और topic भगवत गीता का ये श्लोक है कि great आदमी जो भी काम करता है common इंसान उसके foot steps को follow करता है और वो अपने कामों से जो भी सीख दुनिया को देता है पूरी दुनिया उसे follow करती है मैंने इस पर बोलने के लिए agree किया और अब बरतंद होने के बाद मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं क्या बोलूंगा ज्यादातर सारे गुरु example से समझाते हैं मैं कैसे समझाओंगा मेरी तरह ही बहुत से मंक आश्रम में 5 साल की उम्र से नहीं है वो एक नॉर्मल इंसान की जिन्दगी जीकर यहां पहुचे है तो उन्हें ये श्लोक समझाना शायद थोड़ा मुश्किल हो तो मैं इसके लिए excited हूँ कि कैसे मैं इस श्लोक को उन्हें relevant फिल करा सकता हूँ जिससे वो इसे अपनी आश्रम से बाहर की life में भी apply करके देख सकें तो मैंने आश्रम की library के computer में research करनी शुड़ू की पर ये बहुत ज्यादा slow था हर image download होने में घंटो लगा देती थी मेरी research के दोरान मैं communication की psychology से काफी fascinate हुआ हमारी class एक medium sized room में होती थी और जब मैंने अपनी बात पूरी की तो मुझे पता चला कि मुझे अपने ideas share करना अच्छा लगता है मैंने ये enjoy किया जितना कि मैंने इस पर research करना enjoy किया और monks ने मुझे appreciate भी किया और एक दो ने ये भी पूछा कि मैंने ये prepare कैसे किया जब मैं इस satisfaction का आनंद ले रहा था तब मुझे अपना धर्म realize होना शुरू हुआ पढ़ना, knowledge के साथ experiment करना और बोलना हर किसी का अपना अलग nature होता है जिससे उनकी अपनी strength और weakness होती है धर्म का मतलब है इस natural inclination को उन कामों पे use करना जिनमें हम अच्छे हैं और इससे औरो को serve करना काम की process के लिए हम passionate होने चाहिए और execution skillful होना चाहिए और औरो का response अच्छा होना चाहिए कि तुम इस काम को पहतरीन तरीके से करते हो और ये है एक magic formula धर्म के लिए पैशन प्लस expertise प्लस usefulness इक्वल्स तू धर्म अगर हम काम से खुश सिर्फ तब हैं जब लोग तारीफ करते हैं तो इसका मतलब है कि हम काम के लिए passionate नहीं है और अगर हम अपने passion और skills में indulged हैं पर कोई response नहीं करता तो हमारा passion बिना purpose के है इन दोनों में से एक भी चीज missing हो तो हम अपने धर्म में नहीं है अपने धर्म को जानने में time लगता है और ये सिर्फ काम करके पता चलता है खुद को काम में जुटाना पड़ता है अलग अलग काम करने पड़ते हैं और काम इस mentality से नहीं करने कि मुझे तो पता करना है कि मुझे क्या अच्छा लगता है या मैं किस काम मैं अच्छा हूँ क्योंकि एक दो बार में अगर कोई काम अच्छा लगता है तो फिर बाद बाद में वही चीज बोर करने लगती है मन ही नहीं होता उस काम को करने का और जहां तक performance की बात है तो पहली बार मैं किसी भी नए काम में top performance हो ऐसा नहीं हो सकता practice करनी पड़ती है तो काम को करना है काम करने से प्यार करने के लिए ये सीखने के लिए कि कोई भी काम हो मैं कर सकता हूँ इससे हमें अब प्रोसेस से प्यार है और अल्टिमेटली हम अपने धर्म को जान लेंगे और जो काम करने शुरू करने हैं उनके लिए शुरूआत उन कामों से करो जो करने जरूरी है जे ने जब आश्रम छोड़ा तो ग्लोबल मैनेजमेंट कंसल्टिंग में जॉब करनी शुरू की यहां वो लगातार नंबर्स डाटा और फाइनेशियल स्टेटमेंट से डील कर रहे थे और जल्द ही वो ये जानगे कि इस काम के लिए एकसेल यूज करने का टेलेंट उन्होंने सोचा कि कैसे मैं यहां वो चीज डिमोंस्ट्रेट करूं जिसमें मैं अल्रेडी अच्छा हूं जे का पैशन था विस्टम, मेडिटेशन और जिंदगी के बारे में बताना तो उन्होंने अपने साथ काम करने वालों को एक माइंडफुलनेस क्लास का ओफर दिया कमपिनी के लीडिंग मेनेजर ने भी ये कलास अटेंड की और उन्हें ये इतना पसंद आया कि उन्होंने जे को एक कमपनी वाइट समर इवेंट में माइंडफुलनेस और मेडिटेशन के बारे में बताने के लिए कहा और जब वो दिन आया तो जे को पता चला कि उनकी CEO और Will Greenwood एक रगभी लिजेंड की स्पीच के बीच में है वो बैटकर बस यही सोच रहे थे कि ये क्या हो गया सम मुझ पर हसने वाले हैं मैंने क्यों अपनी बॉस की बात मान ली और स्पीकर्स अपने फील्ड की टॉप में हैं और मैं मैं कही नहीं अगले थोट्स इस बार दो सेकिंड पहले सोचा अपने धर्म को परफेक्टली फॉलो कर बजाए किसी और के धर्म पर चलने के उन्होंने अपनी स्पीच खत्म की और जिस डारेक्टर ने इवेंट और्गनाइज किया था उसने कहा मैंने कभी भी किसी और्डियंस को इतना शांत नहीं देखा तु जे कहते हैं कुछ बड़े करियर चेंज लाने के बजाए आप मेरा तरीका ट्राइगर सकते हो आपकी जिंदगी जैसी भी अभी चल रही है उसमें उन अपरचुनिटीज को ढूड़ो जहां आपको वो काम करने का मौका मिले जिससे आपको प्यार है और ये कोई नहीं जान चैप्टर 6 रूटीन लोकेशन हैज एनरजी टाइम हैज मेमरी हर सुबह जैसे ही आप उठो खुद से ये कहो मैं बहुत ही खुशकिस्मत हूं कि आज मैं जिन्दा हूं मेरे पास ये प्रीशियस हूमन लाइफ है और इसको मैं पूरा यूटिलाइज करूंगी रूटीन ब खुद को अपने सारे कामों के लिए बस इनफ टाइम देते हैं ऐसे में अगर एक भी काम में पांच मिनट भी ज्यादा लग जाएं तो हम जल्दबाजी करने लगते हैं और लेट भी हो जाते हैं सुबह की ऐसे शुरूआत से हम अपनी बॉडी को सारे दिन हाई प्रेशर और हाई स्ट्रेस के लिए ऑपरेट होने के लिए प्रोग्राम करते हैं सुबह जल्दी उठकर दिन और प्रेडक्टिव हो जाता है मैक्जिमम सक्सेस्फुल बिजनस पीपल अल्रेडी इस रूट को यूज करते हैं एपल के सीई ओ टीम कुक अपने दिन की शुरूआत 3.45 करते हैं और बॉलीवुड के सूपर स्टार अक्षे कुमार भी सुबह चार बजे उठ जाते हैं अब इसका मतलब यह नहीं कि हमें भी चार बजे उठना है जो कुछ भी हमारा वेकिंग टाइम है हमें उससे बस एक घंटे पहले उठना है सुबह जल्दी उठने का हमारा मक हमारे शाम से डिफाइन होती है जिस तरह के थौट्स को दिमाग में रखकर हम सोते हैं इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि हम उन्हीं के साथ उठें जल्दी उठने के लिए जल्दी सोना भी इंपोर्टेंट है 75% हुमन रोध हॉर्मोन एच जी एच रिलीज होता है जब फ्लो सेट करती है और एक वेल प्लैंड इवनिंग हमें सुभा के लिए प्रिपेर करती है तो इवनिंग को सही करने का तरीका है नमबर वन सोने से एक घंटे पहले फोन या अगले दिन को प्लैन करना कि कल मुझे सुभा उठने से लेकर शाम तक क्या-क्या करना है नमबर थ्री रात के नौ बजे से लेकर दस बजे तक सो जाना और फाइनली सोने से पहले कुछ अच्छा सोचना अपनी लाइफ के लिए ग्रेटफुल महसूस करना Time Has Memory किसी काम को daily एक ही टाइम पर करने से हमें याद रहता है कि हमें ये कब करना है और habit इसली बनती हैं जब हम कोई चीज एक ही टाइम पर करते हैं तो time हमारे लिए उस टाइम को याद रखता है जब भी आप कोई नई हैबिट अपने रूटीन में एट करना चाहते हो जैसे मेडिटेशन या रीडिंग तो उसे एक फिक्स टाइम पर करो जब भी फ्री टाइम मिले तब उस काम को मत करो इससे हैबिट फॉर्मेशन और डिफिकल्ट होता है उसे डेली एक पर्टिकुलर टाइम के लिए फिक्स कर दो और हैबिट को इजी बनाने के लिए उसे किसी अल्रेडी एक्जिस्टिंग हैबिट में एट कर दो जे की एक फ्रेंट योगा हैबिट बनाना चाहती थी तो उसने योगा मैट को अपने बैट के फगल में ही place कर दिया और वो बैट से उठकर सिधा अपनी योगा मैट पर आके अपनी practice शुरू कर देती इसे habit stacking कहते हैं जिसमें हम अपनी किसी पहले से बनी हुई आदत में कोई नई आदत एड़ कर देते हैं किसी भी काम को डेली एक ही टाइम पे करने के साथ साथ अगर हम उसे रोज एक पटिकुलर जगा पर करते हैं तो किसी भी नए काम की हैबिट चुटकियों में बन जाती है और बाकी हैबिट बिल्डिंग की सारे ट्रिक्स तो हमने अटोबिक हैबिट से सीखी हुई है अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी हैं तो किसी भी बुरी आदत को छोड़ने के लिए नई आदत को बनाने के लिए और आदत बनाने के लिए सही तरीके से गोल सेट करने के लिए उन्हें जरूर देखिएगा वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इजिली मिल जाएगा टाइम और लोकेशन की कंसिस्टेंट एनरजी हमें प्रेजेंट में जीना सिखाती है ऐसे करने से हम डीपली फोकस्ट होते हैं तो अपनी लाइफ में रूटीन्स बिल्ट करो और खुद को फोकस करने के लिए ऑटोमेटिकली ट्रेन करो एक बार जब हम टाइम और लोकेशन की एनरजी से एक्स्टरनल डिस्ट्रेक्शन से जीच चाते हैं तो हम सबसे पाउरफुल डिस्ट्रेक्शन को मैनेज करने के लिए तैयार होते हैं जो की हैं हमारे माइंड की अंदर की आवाज है हमारे mind के thoughts पेड़ की टहनी की तरह है और mind monkey की तरह है जो एक टहनी से दूसरी टहनी पर उचलते रहता है जैसे irrigators खेट पर जहां वो चाहते हैं वहाँ पानी डालते हैं Carpenters लकडी को काव करते हैं Archers अपने arrow को state बनाते हैं वैसे ही wise अपने mind को shape करते हैं Q growth सिर्फ mind की समझ से होती है जितना ज्यादा हम mind के साथ अपनी relationship को समझते हैं मजबूत करते हैं evaluate करते हैं उतने ही successfully हम अपनी जिन्दिगी को चलाते हैं और challenges को overcome करते हैं Mind ज्यादातर choices के बीच फसा रहता है चोटी से चोटी choice और बड़ी से बड़ी choice हमारी life को equally shape करती है बस चोटी के outcome जल्दी नहीं डिखते जैसे अभी उठूं या थोड़ी देर और सोजाऊं जिन्दगी में आगे क्या करना है सारी choices हैं एक बुड़ा आदमी अपने grandson को बताता है हर choice हमारे दिमाग के अंदर दो भेडियों के बीच हो रही fight सी है एक anger, envy, greed, fear, जूट, ego और insecurity को represent करता है और अगला peace, love, compassion, kindness, humility और positivity को represent करता है दोनों खुद को आगे लाने के लिए लड़ते रहते हैं तो बच्चा अपने दादा से पूछता है दादा जी जीता कौन है? तो दादा answer देते हैं जिसे हम ज्यादा खाना खिलाते हैं बच्चा पूछता है हम इन खाना कब खिलाते हैं? कैसे खिलाते हैं? तो दादा बताते हैं जो हम देखते हैं, सुनते हैं जिनके साथ हम time बिताते हैं अपने free time में जो हम करते हैं अपनी energy और attention को जहां देते हैं वही सब इन भेडियों का खाना है भगवत गीता कहती है जिसमें अपने mind को जीत लिया है उसके लिए mind उसका best friend है और जो इस काम में fail हो जाता है उसके लिए उसका mind उसका सबसे बड़ा दुश्मन है जो दो तरह के mind होते हैं monkey mind और monk mind इनमें monkey mind एक बच्चे की तरह है और monk mind एक adult है बच्चे को जो चाहिए जब उसे वो नहीं मिलता है तो वो रोने लगता है बिना ये देखे कि उसके पास already बहुत कुछ है बच्चा किसी भी चीज़ की real value को नहीं समझ पाता वो कुछ candies पाने क मनाता है और बहुत सारी invaluable qualities देता है लेकिन अगर ये हमें rule करने लगे तो ये हमारा बहुत बड़ा downfall है ये mind control होता है adult mind से जो बताता है क्या सही है और क्या गलत adult mind हमें थमकर सोचने को कहता है decide करने को कहता है कि ये सही है या नहीं intelligent parents समझते हैं कि क्या बच्चे के लिए ज ना दें तो वो अपनी मनमर्जी से चलने लगता है और अगर parents को ज्यादा ही controlling हो तो बच्चा और बुड़ा बन जाता है तो mind को समझने का पहला step है अपने अंदर की आवाजों के लिए aware हो जाना खुद को parent और mind को बच्चा समझना parent child model से परे हमारे अंदर लगातार लड़ रही आवाजों के लिए monks teaching का mind का एक दूसरा model है उपनी शदों में हमारे mind की working को एक रत से compare किया गया है जो पांच घोड़ों से चलता है इस analogy में रत हमारी body है घोड़े five sense organs है घोड़ों की लगाम mind है और रत को चलाने वाली हमारी समझ है untrade state में सार्थी मतलब रत चलाने वाला अपने काम में सोया हुआ है तो घोड़े लगाम को control करते हैं वो जहां मर्जी आए वहां भागते हैं जहां ज्यादा टेस्टी ज्यादा attractive कुछ मिले उसी की और भागते हैं ऐसे ही हमारे sense organs भी activate होते हैं food, money, power और बाकी सारी desires के लिए अगर घोड़े यानि sense organs control में हो तो सार्थी सही और गलत का फर्क जानते हुए इन्हें सही रास्ते पर ले जाता है पर अगर यह control में ना हो तो अपनी मन मर्जी से भागते हैं trained state में सार्थी जागा हुआ है aware होता है attentive होता है घोड़ों को वहां भागने की इजाज नहीं देता चहां कहीं भी वह भागना चाहें सार्थी घोड़ों को सही direction में ले जाने के लिए mind की लगाम का यूज करता है और इस सही direction में जाने के लिए सिर्फ एक काम हमें करना है अपने sense organs को master करना है क्योंकि ऐसा करने से ही mind control होगा और mind को पूरी दरह से control करने के लिए भगवद गीता की सीख से हमने already एक dedicated वीडियो बनाई हुई है अपने सबसे powerful instrument को master करने के लिए उसे जरूर देखिएगा वीडियो का link आपको i button पे मिल जाएगा समवेद कहते हैं बहुत wealth होने की feeling wealth को destroy करती है और ऐसे ही बहुत knowledge होने की feeling knowledge को destroy करती है no matter हम कितने भी बड़े हों पर अगर हम खुद के लिए अपने status की वज़े से special treatment दिबान करते हैं तो हमारी ego हमें control करती है खुद मैं और औरों के सामने अपनी image में differentiate करने के लिए उन choices के बारे में सोचो जो आप अकेले में लेते हो जब कोई आपको देखने वाला नहीं होता और आप किसी को impress करने की कोशिश नहीं कर रहे होते हैं सिर्फ आप जानते हो कि आप meditate करना चूज करते हो या Netflix देखना थोड़ी देर सो जाना या exercise करना जब कोई आपको देखने वाला नहीं होता है तब कि अपनी उस image को अपने सामने लाओ ये reality है कि आप खुद को कैसे respect देते हो इगो हमें अच्छा बनाना चाहती है ये बस हमें अच्छा दिखाना चाहती है और ये हमारी इगो हमें हमारे आसपास के लोगों से physical appearance, education, race, religion और आगे countless चीजों के basis पे compare करके accomplish करती है Judgment एक zen story है चार monks के बारे में जो एक साथ साथ दिन और साथ रातों के लिए पूरे silence में meditate करने का decision लेते हैं पहला दिन अच्छा बीटता है पर जैसे ही शाम होने लगती है तो पहला monk impatient हो जाता है क्योंकि जिस monk को lamp जलानी थी वो अभी तक अपने ध्यान में मग नहीं काफी देर हो जाती है और पहले monk से अब रहा नहीं जाता है तो वो दूसरे से कहता है तुम lamps क्यों नहीं जलाते हो सेकिंड monk उसकी और मुणकर कहता है तुमने silence को तोड़ा तो इतने में तीसरा monk बोलता है बेवकूफो तुम दोनों ने silence तोड़ दिया है फिर चौथा monk अपने साथियों की और देखता है और एक proud smile उसके चेहरे पर आती है और वो कहता है लगता है कि सिर्फ मैं ही हूँ जो एन तक शांत रहा स्टोरी में हर monk ने एक दूसरे को judge किया और ऐसा करने से वो खुद पे ही guilty हुए ये judgment का nature है ये हम पर ही पलट करवार करता है और जब कभी भी हम किसी और को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं तो दूसरा आदमी फले ही नीचे गिरे ना गिरे हम जरूर नीचे गिर जाते हैं जब हम खुद को औरों से उचा दिखाने की कोशिश करते हैं सबसे आगे दिखाने की कोशिश करते हैं तो जब हमारी कमजोरियां सब के सामने आती हैं तब उस ego के पास defense के लिए कुछ नहीं वश्टा जो अब तक हमें बताती थी कि हम ही सबसे brilliant है इगो का solution है humility इगो द गोनों X Teams के बीच क्या है मैं कुछ चीजों में अच्छा हूँ और कुछ में उतना अच्छा नहीं हूँ यह humility है humility हमें हमारी weakness को समझने में help करती है और improvement कराना चाहती है हम अपनी पहचान को जानने के लिए और गहराईयों में जा रहे हैं जिससे हम एक meaningful life जी सकेंगे यह बहुत सारी growth है और अचानक से नहीं होगी तो खुद की इस growth में help करने के लिए हमें अपनी meditation में visualization को एड़ करना है पास्ट को heal करने के लिए और future के लिए prepare होने के लिए visualization perfect way है Meditation, visualize, imagine कि आपको वो चीज बिलकुल पसंद नहीं थी जो आपने किसी ऐसे इनसान से कही जिसकी presence आपकी life में बहुत important है अब खुद को उन्हें ये बताते हुए देखो कि उनकी presence आपके life में कितने माइने रखती है इससे past change तो नहीं होता पर regret बढ़ने के बजाए heal होनी श पर बार खुद को already stage पर जाकर बोलते हुए visualize करके practice करता हूँ इससे मेरी practice और productive होती है visualization meditation एक opportunity है past हो या future हो चीज बड़ी हो या छोटी हो उसकी energy को extract करके उसे reality बनाने की meditation का सबसे important part है अपने thoughts को देखना वो जैसे है उन्हें वैसे ही रहने देना और अपने दिमाग को उस चीज की ओर ले जाना जो हम visualize कर रहे हैं अगर ये hard नहीं होता है तो आप कुछ गलत कर रहे हो एक important note हमें positive visualization चूज करने है negative visualization हमें painful thoughts से भर देता है अपने पास जो है उसमें हर चीज को appreciate करो ordinary को भी और especially ordinary को ही monks हर वक्त अपनी हर चीज के लिए grateful रहने की कोशिश करते हैं gratitude पर जे का सबसे memorable lesson आश्रम में आने के काफी time बाद उन्होंने सीखा senior monk ने एक दिन सारे नए monks को एक ऐसे experience के बारे में लिखने को कहा जिसके लिए उन्हें लगता है कि वो उसे deserve नहीं करते थे और जरा आप भी अपनी जिंदगी के किसी ऐसे episode के बारे में सोचो जिसके लिए आपको लगता है आप उसे पिलकुल भी deserve नहीं करते थे आप वीडियो को pause करके आराम से सोच सकते हो जे ने अपनी teen age से एक episode चुना जब उनके best friend ने उन्हें धोखा दिया था और इस बारे में सब कुछ लिख दिया 15 minutes के बाद सारे monks ने वो share किया जो कुछ भी उन्होंने लिखा था एक ने अपनी छोटी बेहन की death के बारे में लिखा था एकने accident और injuries के बारे में किसी ने अपने खोए हुए फ्यार के बारे में जब सबने अपना ऐसा episode share किया तब senior monk ने उनसे कहा तुम सभी ने कुछ negative चुना है किसी ने भी कुछ ऐसी wonderful चीज के बारे में नहीं लिखा जिसे तुम deserve नहीं करते थे और तुम्हें वो by chance मिल गई या तुम्हारे साथ वो हो गया क्या ऐसा कुछ भी नहीं है और क्या आपने किसी wonderful चीज के बारे में सोचा जिसे आप deserve नहीं करते थे हमें comment section में जरूर बताईएगा हम ये सोचने की habit में होते हैं कि हम बुरी चीज़ों को deserve नहीं करते एक बार बहुत से scientist ने लोगों के दो group को अपने दिन के कुछ records रखने को कहा एक group से कहा गया तुम हर उस चीज का record रखो जिसके लिए तुम grateful हो जो कुछ भी तुम्हारे पास है और बाकी लोग उसकी ख्वाइश करते हैं आज दिन बर उन सब चीजों का record रखो और अगले group से कहा गया तुम हर उस चीज का record रखो जिससे तुम परेशान हो जो तुम्हारी जिंदगी में नहीं होनी चाहिए दिनके end में gratitude group में stress level ना के बराबर था और दूसरे group में बहुत high stress level था जब हम grateful feel करते हैं तो हमारा brain dopamine release करता है जो की reward chemical है जिससे हमें अच्छा महसूस होता है और ये chemical उस feeling को दुबारा महसूस करने की feel भी generate करता है और अपने आप gratitude की habit बन जाती है grateful रहने के लिए या grateful feel करने के लिए हमें कुछ भी नहीं करना बस thank you बोलना है सुबह उठते ही इश्वर को हमें ये जीवन देने के लिए उनका शुक्रिया आदा करना है जो कुछ भी अच्छा हो तो पूरे दिल से पूरी खुशी के साथ thank you so much God कहना है और सोने से पहले भी इश्वर को आज दिन भर मुझे जिन्दा रखने के लिए सलामत रखने के लिए thank you कहना है great scientist Einstein उन्हें जब भी अपनी research में उनसे पहले हुए किसी भी scientist के काम से help मिलती तो वो पूरे दिल से उनका शुक्रिया आदा करते कि उन scientist की मेहनत के बदोलत वो आज और आगे कुछ कर पा रहे हैं सारी और अच्छी qualities gratitude से naturally आती हैं compassion, confidence और दूसरे लोगों के साथ अच्छी relationships gratitude का एक बड़ा outcome है अगले chapter में हम बात करेंगे दूसरे इंसानों से अच्छी relationships फिल्ट करने की और इन relationships को पनाई रखने की chapter 10 relationships हर इंसान एक पूरी दुनिया है explore करने को monks को हम काफी बार सन्यासी और त्यागी समझते हैं जो अकेले रहते हैं हर चीज से अलग पर जे का monk life experience रहा कि as a monk जीने से वो बाकी लोगों से पूरे दिल से जुड़ना शुरू हुए आश्रम के first year के दौरान जे एक बार बहुत अपसेट हुए और अपने teacher के पास गए उनसे कहा कि मैं बहुत दुखी हूँ आपने कहा था कि सबको respect दो सबको एक नजर से देखो पर ऐसा करने से मुझे मैसूस होता है कि मैं सिर्फ प्यार बाट रहा हूँ मुझे तो कुछ मिल ही नहीं रहा मैं औरों की care करता हूँ और उनका ध्यान रखने की भी कोशिश करता हूँ पर वो मेरे लिए ऐसा कुछ भी नहीं करते तो teacher बोले तुम अपनी humblness के बदले में कुछ क्यूं चाहते हो ये बात हमेशा याद रखो जब भी तुम कोई भी energy बाटते हो जैसे love, hate, anger या kindness वो तुम्हें जरूर वापस मिलेगी love एक circle की तरह है अगर तुम इसे बाटना शुरू करो तो ये वापस आता ही है problem तुम्हारी expectations के साथ में है तुम्हें लगता है कि तुम्हें love और respect उसी इनसान से मिलेगी जिसे तुम ये बाट रहे हो पर ऐसा नहीं होता ये किसी से भी तुम्हें मिल सकती है और ऐसे बहुत से लोग होंगे जिनके दिल में तुम्हारे लिए बहुत प्यार है पर तुम उन्हें same love नहीं देते बहुत बार हम उनकी care करना शुडू कर देते हैं जिनने हमारी कोई care नहीं होती और उन्हें भूल जाते हैं जिनके लिए हम ही सब कुछ है जे लिखते हैं जिस वक्त में frustrated होता था कि कोई मेरे message का reply नहीं कर रहा उसी वक्त मेरी मा शायद बैठ कर सोचती होगी काश मेरा बेटा मुझे call करता हमेशा ये याद रखो कि अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग time में तुम भी एक season हो एक reason हो और एक lifetime friend हो और जो role तुम दूसरों की life में play करते हो ज़रूरी नहीं कि दूसरे भी तुम्हारी life में वो ही role play करें हम सभी biologically आपस में connected हैं chemically earth से और बाकी universe से connected हैं तो जिन्दगी में true meaning पाने के लिए हमें outer world की और बलना पड़ेगा इग्नोरेंट इंसान सिर्फ खुद के फायदे के लिए काम करता है जबकि wise person पूरी दुनिया की welfare के लिए काम करता है गोरंगा दास ने जे को बहुत inspire कर दिया था जब उन्होंने कहा वो पेड लगाओ जिनकी चाओ में बैठने का तुम्हारा कोई इरादा ना हो इस sentence की वज़े से जे की life का वो रास्ता खुला जो उन्होंने कभी अपने सपने में भी नहीं सोचा था और वहां से उन्होंने सीखा अपनी पूरी monk life का सबसे important lesson जिसे आज वो अपनी life के हर दिन खुद में apply करते हैं और वो है सेवा में जीना Service अपनी जिन्दगी को दुनिया की जरूरतों को सर्व करने में लगाना यही है जिन्दगी का highest purpose Monks service में जीते हैं और monks की तरह जीने का ultimate मतलब है service में जीना monks किसी भी जगह को उससे ज्यादा साथ छोड़ते हैं जितना उनके आने से पहले वो थी जिस किसी से भी वो मिलते हैं उन्हें उससे ज्यादा खुश करते हैं जितना उनसे मिलने से पहले वो थे और दुनिया को उससे बहतरीन छोड़ कर जाते हैं जितना बहतरीन उन्होंने इसे पाया था हम ही nature हैं और अगर हम nature को बारीकी से observe करें तो nature हमेशा सर्व करते रहता है sun हमें heat और light देता है trees oxygen और चाओं देते हैं पानी हमारी प्यास बुझाता है हम कर सकते हैं और monks ये करते हैं वो हर चीज को कुछ न कुछ सर्व करते हुए देखते हैं भगवत गीता कहती है इन सौभागी शाली पेड़ों को देखो ये पूरे निस्वार्थ से औरों की फायदे के लिए जीते हैं तो nature के साथ बने रहने का universe के साथ बने रहने का एक ही तरीका है दुनिया को कुछ सर्व करते रहना क्योंकि यही वो काम है जो universe हमेशा करते रहता है मंक्स मानते हैं हम सर्व करने के लिए पैदा होते हैं पर outer world के distractions हमसे हमारा purpose छिन लेते हैं अपनी इस सहच प्रविर्ती से हमें दुबारा जूरने की जरूरत है ताकि life में meaning feel होनी शुरू हो मंक्स जानते हैं कि service का pillar हमारी life को बहुत माइनों में सुधारता है service हमें connect करती है जब हम serve करते हैं तो अकेला रह जाना बहुत मुश्किल हो जाता है service gratitude को दुगना कर देती है जब हम serve करते हैं तब realize होता है कि दुनिया को वाकई में उस चीज की जरूरत है जो हमारे पास offer करने के लिए है औरों की help करने से महसूस होता है कि हम दुनिया में कुछ difference पैदा कर रहे हैं और जिंदगी में meaning और purpose महसूस होता है service में जीते हुए हमारे पास complain और criticize करने का समय ही नहीं होता डर खत्म हो जाता है service में जीते हुए हम grateful रहते है material distractions diminish होते है तभी service ही direct path है meaningful life का Meditation chant legendary inventor Nikola Tesla ने कहा था अगर तुम universe के secrets जानना चाहते हो तो energy, frequency और vibration के terms में सोचो sound हमारे mind को चलाती है कोई song हमें पुरानी यादों में डुबा देता है कोई हमारा dance mode on कर देता है और कोई हमें emotional कर देता है शब्दों में वैसे ही power होती है और ये हमारी दुनिया को देखने के perspective को shape करते है तो जब हम chant करते हैं हम खुद energy generate करते है sound meditation हमें हमारी soul से और universe से connect करता है मंक sound की power को master करते है कुछ affirmations और mantras को अपने meditation के दौरान बार बार repeat करके सबसे पुराना और सबसे powerful mantra है ओम और इसकी chanting हमें अपने meditation में add करनी है meditation के end में हमें इसे तीन बार, साथ बार या इससे आगे जितना आप chant कर सको उतने बार बोलना है और बस अपनी आवाज को सुनना है conclusion तो इस book से हमने जाना monk mindset build करने की three stages first हम जाने देते हैं let go external influences को internal obstacles को और उन डरों को जो हमें पीछे खीचते हैं अपनी identity को पहचान कर negativity को बारी की से समझ कर और अपने डर का अपने favor में use करना सीख कर हम outer obstacles को जाने देते हैं उस जलते हुए घर को याद रखियेगा letting go को हम cleansing की धरा समझ सकते हैं जो की growth के लिए space build करती है second हम grow हुए हमने intention के साथ decision लेना सीखा अपने धर्म को जानकर purpose के साथ जीना सीखा monkey mind को monk mind से control करना सीखा और अपनी ego को भी master करना सीखा और finally हमने सीखा gratitude लोगों के साथ meaningful relationships और service की help से self content होकर partner और इसी के साथ हमने जाने three basic और सबसे powerful meditation breath work, visualization और sound I hope कि इस book ने आपको inspire किया होगा और अब आप अपनी जिन्दगी के लिए एक fresh start plan करोगे इस book से बस इतना ही I hope कि आपको ये knowledge valuable लगी हो और आप इसे apply जरूर करोगे At the end, it's all about love तो वीडियो को अपने friends की growth के लिए उन्हें share जरूर कीजेगा और साथ ही साथ इसे like और channel को subscribe करके bell icon को press करके all पे click जरूर कीजेगा and most importantly, thanks a lot for watching you're listening